Bollywood के भाईजान यानी Salman Khan अपनी बहन अर्पिता के पति Aayush Sharma को बॉलीवुड में डेब्यू कराने वाले हैं। ये खबर काफी दिनों से बॉलीवुड के गलियारों में काफी धूम मचा रही है। वहीं आखिरकार सलमान ने इस खबर पर फाइनली मोहर लगा दी है। अभी कुछ देर पहले ही सलमान ने एक ट्वीट किया जिसमें इस बात की घोषणा की है कि Aayush Sharma की फिल्म का नाम क्या होगा। जी हाँ, Aayush Sharma की फिल्म का नाम होगा Loveratri. नाम थोड़ा सा अजीब जरूर है पर बहुत ही सोच समझ कर रखा गया होगा। गौरतलब है कि सलमान नहीं चाहते कि Aayush Sharma की डेब्यू फिल्म में किसी भी तरह की कोई कमी रहे। बताया जा रहा है कि फिल्म की शूटिंग आने वाले फरवरी महीने में शुरू हो जाएगी और साल 2018 खत्म होते होते फिल्म को रिलीज कर दिया जाएगा। फिल्म की तैयारी भी हो चुकी है और बता दें कि इस फिल्म को अभिराज मीनावाल डायरेक्ट करने वाले हैं। फिल्म की तैयारी भी हो चुकी है और बता दें कि इस फिल्म को अभिराज मीनावाला डायरेक्ट करने वाले हैं। अभिराज भी इसी फिल्म के साथ डेब्यू करने जा रहे हैं। वहीं अभी तक फिल्म की हीरोइन फाइनल नहीं हुई है, लेकिन ऑडिशन चालू है। सलमान चाहते थे कि सैफ अली खान और अमृता सिंह की बेटी सारा अली खान इस फिल्म के साथ बॉलीवुड में डेब्यू करें, पर सारा ने साफ इनकार कर दिया। उसके बाद सलमान ने फैसला लिया कि आयुष के अपोजिट किसी नई एक्ट्रेस को ही लॉन्च करेंगे। वैसे आप सलमान के जीजा आयुष को बॉलीवुड में देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। और बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए mirchi bollywood.